Pakistan vs ENG तीसरा test match, फैसला कुन test match जिससे पता लगेगा कि सीरीज कौन विन कर रहा है, उसका डे थ्री अभी कुछ ही देर में स्टार्ट हो जाएगा। और कल आप लोगों को पता है पाकिस्तान ने पहले बैटिंग बुरी की थी, लेकिन उसके बाद सऊद शकील ने जो स्टार्ट दिया था, पाकिस्तान ने लीड हासिल कर ली थी अगेंस्ट इंग्लैंड। अब कल जब इंग्लैंड दोबारा दूसरी इनिंग खेलने आया तो 24 रन के ऊपर इंग्लैंड के तीन खिलाड़ी आउट कर दिए हैं। पाकिस्तान ने जैक क्रोली आउट हो गए हैं, बेन डकेट आउट हो गया, ओली पोप आउट हो गए हैं। जिस टाइम जो खेल रहे हैं वो है जो रूट और हैरी ब्रोक। ठीक है, कल विकेट्स किसने हासिल किया? दो nouman ali ने लिया है, एक साजिद खान ने लिया है। अब इनको देखकर ये पता लग रहा है कि ये दो प्लेयर्स दोबारा से आज जिस तरह से बॉलिंग करेंगे देखने लायक होगी। मैं एक चीज़ प्रिडिक्ट करना चाहता हूँ, मैं ये कह रहा हूँ कि आज फ़र्स्ट सेशन के अंदर आज फ़र्स्ट सेशन के अंदर इंग्लैंड की पूरी की पूरी टीम ऑल आउट हो जाएगी, आप लोग खुद देख लीजिएगा। और पीछे जो थोड़ी बहुत लीड होगी वो पाकिस्तान इजीली चेस कर सकता है, वो कोई इतना बड़ा टारगेट नहीं होगा। कमाल कर दिया जी पाकिस्तान ने, मैं कहता हूँ तारीफ बनती है यहाँ पर कुछ प्लेयर्स की। दो प्लेयर तो मेन है ना यार, जो पिछला test match भी जिनकी वजह से जीते हैं और ये वाला test match भी हम तकरीबन जीत चुके हैं, वो है साजिद खान और nouman ali. ये दो प्लेयर्स को यार देखें पाकिस्तान ने ज़ाया किए रखा है इतना अरसा, आप इनकी उम्रें देखें और इस एज में आकर ये लोग ऐसी परफॉर्मेंस दे रहे हैं। अगर ये यंग ज़्यादा मतलब इनको चांसेस दिए जाते यंग उम्र में, तो सोचें कि ये उस टाइम कैसी परफॉर्मेंस करके दिखाते। बाकी आज देखते हैं जब डे स्टार्ट होता है तो हमें क्या देखने को मिलता है, इंग्लैंड क्या ऑल आउट हो पाता है या नहीं फ़र्स्ट सेशन के अंदर। cricket से रिलेटेड कोई भी न्यूज़ होगी तो लाजमी तौर पर शेयर कर दूंगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन प्रेस कर देना।